नमस्कार दोस्तों मैं हूँ किमी फॉम राइट स्किल्स विद किमी चैनल से और एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल में बहुत-बहुत स्वागत अभी नंदन तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो आप लोगोंने पढ़ी लिया होगा और दुबारा से मैं एक बार और बताती हूँ कि मैं आज आप लोगों को कुछ ऐसे प्लान बताऊंगी जो की सीजनल होते हुए भी आप उन्हें पैरिनियल ऐसी कंडिशन्स दे सकते हैं जिसमें क कि यह प्लांटे आपके गार्डन में रह सके हैं तो दोस्तों कई चीजों मेंए कि कई प्लांटे पैसा होता है कि हम उसे अगले साल तक सेफ करके रख सकते हैं अब example क्लांचो हो गया, डाइन्थस हो गया, गजानिया हो गया, पेपर प्लांट हो गया, इन सबको आप बचा सकते हैं दोस्तों, ये आपके next year पे भी आपको फ्लारिंग दे सकते हैं, हॉली हॉक हो गया, तो ये ऐसे गार्डन के सीजनल प्लांट्स है, जो कि आपको पैरेन प्लांट्स है, तो आज मैं कुछ ऐसे प्लांट बताऊंगी और उनको सेफ करने का तरीका बताऊंगी, लेकिन कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं दोस्तों, जिनको हम सेफ नहीं कर सकते हैं, सेफ नहीं किया जा सकता है, तो वो प्लांट्स होते हैं, पिटूनिया, टायमर पोतिका, वरवीना, इन सब को सेफ करना बहुत टफ है, और एवेंच्वली सेफ हो भी जाएं नेक्स येर, तो नेक्स येर, जैसे ही उनका टायम आता है, और वो प्लांट अपनी लीव्स निकालने के में जोर लगाता है, वो वहीं पर वो प्लांट खतम हो जाता है, तो उसमें कोई फाइदा नहीं है, अब ये डेलिया हो गया, आप डेलिया को भी बचा सकते हैं, डेलिया होता तो चलिए दोस्तो बात करते हैं कुछ इसी तरह के plants पे तो मैं कुछ plants अब सेफ कर रहे हूं तो उनहीं plants के बारे में आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूं उनका तरीका बताने वाली हूं मेरा हर plant का तरीका कुछ-कुछ यलाग है तो वही मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाली हूँ तो दोस्तों गजानिया एक तो है हमारा यह गजानिया गजानिया का क्या है इस वक्त जिस भी पॉट में आपका गजानिया लगा हुआ हो वो दोस्तो उस pot से निकाल के किसी grow bag में transplant कर दीजिए अब देखिए ये वाले गजानिया आपने लगातार मेरी garden में खिली हुए देखे तो इनको मैंने अब एक नई soil में अच्छी soil में grow bag में रख दिया है तो ये जो है दोस्तो plants ये इस वक्त बिना sunlight के रहेंगे मतलब बिना sunlight ही थोड़ी बहुत sunlight इनके पढ़ती रहें शाम की आजाए ये सुबह की आजाए यहाँ मेरी शाम की आती है तो यहाँ से वैसे मैं इनको हटाऊंगी और वैसे मैं इसे अपने porch garden में shift करने वाली हूँ जिसे इने और कम sunlight मिले यहाँ अभी भी इनके लिए तेज है इनके recording तो दोस्तो porch garden में मैं इनको रखने वाली हूँ shift करूँगी उसके बाद दोस्तो जब बारिशों का time आएगा तो इससे एक अच्छा covered area हम लोग देंगे बारिश की एक भी बूर ना पड़ पाए तो गजानिया को सेफ करने का तरीका दोस्तो यही है कि बारिश से बचाईए और धूप थोड़ी सी कम लगने दीजिए अब प्लांट जल सकता है यह तो ओइसे प्लांट है दोस्तो कि मेरे अभी तक भी खिल रहे हैं मैंने transplant भी कर दिया लेकिन अभी भी इन में इतना जो रहे है इतना दोस्तों इन में दम बचा है कि यह अभी भी flowers को खिला रहे हैं बीना दूप के भी hier धूप कम हा號 है तो अभी भी इनकी leaves जो है वो green ह अभी भी Green Green में बरकरार है हलके हलके जलने लगे थे तभी मैंने इनको फटा दिया। चलिए दोस्तो next flower वह मैं आपको दिखाऊंगी डेलिया का तो डेलिया को बचाने का दोस्तो बड़ाई कॉमन है कई लोग डेलिया को बचाने का तरीका जानते भी है और कई लोगों को नहीं भी पता होगा तो डेलिया का क्या होता है दोस्तो डेलिया का और हॉली होक का तरीका सेम है इसको यहां से जब यह प्लांट खराब हो जाए तो बिल्कुल इस एरिया से यहां से दिख रहा आपको यह इस एरिया से बिलकुल नीचे वाले नीचले छोड़ से इसको कट कर दीजिए और इसका जो बल्ब है वो उसी गंबले में छोड़ दीजिए और उपर उपर से आप लोग इसमें मॉस रोज या फिर किसी और प्रकार का जो प्लांट है जो हैवी अज़े दोस्तो हली होप का है हॉली होप का समय थोड़ा कम होता है जैसी इसकी सारी फ्लारिंग compliant होती है तो यह दुबारा से हाइट लेता है और एक स्टिक इसकी अपने अभने लगती है और नेक्स्ट इसकी अपने लीवर की बनने लगती है तो इसमें होता क्या है आप उस next stick पे मत जाईए जब इसकी pruning का समय आए तो इससे बिल्कुल कट कर दीजिए जब आपको बेगरी बेगरी leaves लगें तो बिल्कुल कट कर दीजिए दोस्तों अपना टाइम आने पर ये बिल्कुल सही वक्त पर दुबारा से हो ही जाएगा ये इस वक्त आप इसे थोड़ा कट कर सकते हैं अगर आपका प्लांट बना रहे जब तक भी बना रहे बने रहने दीजिए जब आपको दिखाई दे कि लीव्स थोड़ी बेगरी बेगरी हो गई है या फिर सूखने लगी है तब दोस्तों आप इसे कट कर दीजिए चलिए दो समारा यहां नहीं देखेगा यहां मैं आपको फ्लार दिखाने के लिए लाई है जो फ्लार यहां खिले हुए तो डाइन्थस यहां आपको नहीं दिखेगा चलिए दाइन्थस में आपको दिखा देती हूं अभी पहले आप फ्लार्स देख लीजिए देखिए यहां पर ब थे लग चीश आती है न महरून के साथ इससे बस ओल्ली इस से इसका नाम पड़ा हूआ है देखिए तो यह ब्लाग रोज ही है लेकिन महरून भी कह सकते हैं तो यह देखिए दोस्तों यहाँ पर यह दूसरा रोज है कोरल कलर का रोज है और दोस्तों यह वाला यहाँ पर फ्लोरल रोज है सारे फ्लोरल रोज यहाँ पर खिले हुए है और यहाँ पिटूनिया से सारे जितने भ दोस्तों यहां डबल पिटूनिया भी है यहां पर और एक जॉरा में भी अब अच्छे से दोस्तों पतियां आने लगी है एक जॉरा भी मेरा अवेक हो गया है हुआ है तो चलिए दोस्तों मैं आपको ड्यायनधस दिखा रही थी तो मैं अब आपको यही से ड्यायनधस दिखाऊँगी है थोड़ा जूम करूंगी जूम करूंगी जूम इन करके मैं आपको दिखा रही हूं देखे दोस्तों जूम इन करके मैं आपको दिखा रही हूं यहां पर यह डाइन्थस है मेरे डाइन्थस के प्लांट है यह इस तरह से बिल्कुल सेम गजानिया की तरह इससे सेफ कीजिए बिल्कुल सेम गजानिया जैसे सेम प्रोसेश है शेख गजा निया का भी पने है को दोस्तों पेपा प्लांट डांट परीव कर दोस्तों यह हमेरा क्या है कि यहां दून ना सकता ने कि दृइब नहीं है कि वज़े से दोस्तों आपको देखा होगा आपने जड़े खराब हो गई थी जड़े निकल गई थी उखड़ सा गया था वो प्लांट तो इसलिए वो सूखने लगा तो जो प्लांट में ग्रीनरी नहीं है पहले तो यहां सर्वाइव नहीं कर सकता था दूसरी बात अगर मै अपना प्लांट नहीं बचा पाई हो लेकिन आप बचा सकते हैं बिलकुल डाइन्थस वाला प्रोसेस आपको करना है बिलकुल सेम डाइन्थस की तरह डाइन्थस गजानिया इन सब को ग्रो बैग में कर दीजिए बारिश से बचाईए धूप से बचाईए धूप जादा मत लगने दीजिए दोस्तों कैसी लगी आज की इंफरमेशन ज्यादा लॉंग वीडियो आज का मैंने नहीं लिया है सिर्फ ओली 10 मिनिट्स का वीडियो मैं आज का बना रही हूँ लिए प्रूप जाए टूब तो एट लॉप एक बार्ट चानल सुद्च्ट प्रूप टूप लॉडब एट लॉड़ दू बार्ट चानल वीडियो आज की इंट्रीजिए वाई